और वो सरगार प्रलगातार हमिलावर है है निंदनी है समाज में इस तरह की चीज को कोई बढ़ावा नहीं दे सकते हैं अगर इस तरह की घटना घटती है तो कानून अपना काम करता रहा है कि साक्ष मिलते हैं उसके लिए कानून प्नावा है पुलिस अपना काम कर रही है जांच में साक्षी जिस पर भी मिलेगा कारवाई होगी और मुक्हमंत्री नितीज कुमार जीरी तो बहुत साफ का सब्दों में क्रिपीट किया है कई उदाहरन है अब उनको उदाहरन नहीं दिखाए पड़ता है ति कौन समझाएगा उनको कि न किसी को बचाया जाता है और न किसी को छोड़ा जाता है तो इसलिए जो अपराद करेगा वो जांच में जो भी पकलाएगा कि अब काम होगी कानून अपना काम कर रहा है कोई हस्तरचेप नहीं है सरकार का कहीं भी नहीं होता है हस्तरचेप तो इस तरह के नीत करना यह उनकी मानसिक्ता दिखाए पड़ती है कि उनकी मानसिक्ता क्या है किस मानसिक्ता से ग्रस्त है वह एक घटना तो हुई नहीं है तो आपको तो बताना चाहिए अगर एक घटना पर आप बोल रहे हैं तो आपको यह भी बताना चाहिए कि घुसवरी गए थे आप लेकिन वहां भी तो बोलिएगा कि कौन-कौन लोग थे उसमें जहानाबाद का रास्ता दिखा हुआ नहीं है गया करेक रास्ता दिखा हुआ नहीं है कि छोट मई को चिन्दुवारा में हुआ हत्या तेइस मई को खिजर सरय में हत्या हुई उत्रामा गाउं में तो यह सब दिखाई नहीं पड़ रहा है कि कौन लोग करने वाले उसमें बोलिए नाम लिए तो घटना हम उसकी कोई नाम लेने की बात नहीं करें करें कि घटना हो होती है करवाई होती है पुलिस करवाई करती है अपने जांच करती है जिस पर साक्ष मिलता है जो प्राधी होते हैं उनको चिन्रीत करती है करती है हर मामले में करवाई हो रही है गोपालगें मामले में भी पुलिस ने करवाई किया जो हमको जनकारी है गुश्वरी के मामल पुलिस मैनुवल में जाच करने का अधिकार जाच अधिकारीयों को है लेकिन अब इतना ग्यान रहे तम न ग्यान कौन देगा उधार मिलता है क्या बजार में बिखता है क्या न उधार मिलता है न बजार में बिखता है तो ग्यान कहां से लाईएगा जिन्स तो कुछ पिता जी का जिन्स आएगा न जी शरीर में तो पिता जी का जिन्स है अब पिता जी का इतना भारी जिन्स आ गया उनके शरीर में कि नवालिक रते हजारों क्लोर रूपे के मालिक बन गए हूँ ऐसा देखे हैं गहीं कि दिविशार में कितने लोग होंगे जो नवालिक रते हुए भी हजारों करूर के मालिक बन गए तो उस पर भी जहां बोलिए कि हम भाई नवालिग थे हम नवालिगे में बच्चा जब थे तभी से हम ब्यापार करने लगे पहाजारों क्लोर बना लिए पोल ना चाहिए सब कौन सुन रहा है अभी बरसात आ रहा है चुना हुआ रहा है तो ही सब काम करते रहेंगे और बरसात के बाद पिर अंतरध्यान हो जाएंगे पते नहीं चलेगा को खोच के मर जाएगा कहां रहेंगे कुरोना में तो थे ही कहां थे अब अभी तो बड़ा भारी परवासी मजदुनों के चिंता जताने है पूरा करोना संकट में मुख मंत्री जी अकेले जूज रहते यहां लड़ रहते सारी कारवाय हुई कारंटाइन सींटर बनाया है उन्हों ने सब जयगा परवासी मदुनों को यहां लाया गया है और उसके अलावा कारंटाइन सेंटर काख दिया गया और सब को जाने के साथ पाक 500 रुपया दे के भी धायदिंग किया जा रहा है तो उनकरता है कहां हो रहा है? किस पर्देश में हो रहा है? तो лет इस अब आपको नहीं समझ में आएगा इससब आपके समझ की बाहँ की चीज यह Čनन्हें माथा को उपर से निकल जाएगा सब सिख्षित आदमी को समझ में आता है लेकिन आपका जीन से आपके पिता जीन साथ में और जीन्स बहुत ज्यादा है तो इसलिए सब समझ में नहीं आएगा उनकी थाली बजाने के लिए अपील कर रहे हैं तो यह बागे आर्चेटी के नहीं था कि आप थाली बजाए भाई अभी बरसात का समय आने वाला है कुछ दिन में तो चुनाव है तो चुनाव के बाद फिर कहीं नहीं नजर आएंगे हो चिंदा नहीं करें लोग सवा के चुनाव के बाद तो नजर नहीं आ रहे थे बहुत दिन तक विधान सवा के चुनाव के बाद भी कहीं नजर लोग कही नहीं करें लोग कही इन lyok में शुपड़ा साफाइब रिखी की यह कासी क्थ पर स्चेनावायोग का में शुथ महाराष्ट में विधान परिषत का चुना हो ह१ा, बिहार में भी विधान परिषत का चुनाओ करादेना चीत, बथली हैं वीजेटी वइती, तो क्या लखता है आने वले घिलहों ने अपkapर मुझस पर होislah इस पर पार्टी इस पर काम वर्काउट कर रही है, पार्टी इस पर निटी बना रही है, पार्टी इस पर रूप रिखा बना रही है, और मुखमंत्री जी तो लगतार वीडियो कॉन्फरेंसिन से अपने पार्टी के नीचे के ग्राउं, अस्तर तक ग्राउं, अस्तर तक के क पूरिय तरी के से तयार हें है कि अंधोपन तयार और हम लोगों से ज़्यादा तयार जितना हम लोग जनन में भी जाने का समय उनका आएगा वी परसात है चिनाव का महोल है तो परसाती बेड़ा कि तरह उचल रहे हैं फिर हाइवर्नेशन में जाएगा